घर में बरकत चाहते हो, तो करें ये काम नमबर एक, बटवे या रुपए को पेंट की पीछे वाली जेव में न रखें नमबर दो, प्रतिदिन शरीर के सभी छिदरों को तीन वक्त जल से धोएं नमबर तीन, शर्ट और पेंट की जेव फटी हो, तो उसे ठीक करवाएं नमबर चार, गाय, कुते, कौवे, चींटी और पक्षी के हिस्से का भोजन निकालना जरूरी है नमबर पांच, किसी भी देवटा की दो तस्वीरें, ऐसे न लगाएं कि उनका मुँ आमने सामने हो नमबर छे, घर की स्त्री का सम्मान करें नमबर साथ, बार बार थुकने, जिंकने, और खासने की आदत को बदलें नमबर आठ, दक्षिन दिशा में पैर करके न सोय नमबर नौ, भोजन करने के बाद, ठाली में ही हाथ न धोयें नमबर दस, भोजन करते वक्त, अजीब सी आवाजें न निकालें नमबर ग्यारह, परिवार के सरदस्यों के साथ बैठ कर भोजन करें नमबर बारह, छट पर रखी पानी की तंकी से पानी बहता हो, तो उसे भी ठीक करवाएं नमबर तेरह, जाड़ू को ऐसी जगह रखें, जहां किसी अतिथी की नज़र न पहुँचे नमबर चौदह, जाड़ू को पलंग के मीचे न रखें नमबर पंद्रह, वाश्रूम को गीला रखना, आर्थिक स्थिती के लिए अच्छा नहीं होता है प्रयोग करने के बाद, उसे कपड़े से सुखाने का प्रयास करना चाहिए नमबर सोलह, घर में ताले, कथई, मटमेले, जामुनी और बैंद में रंग का इस्तिमाल न करें, चाहें चागर, परदे या दीवारों का रंग हो नमबर सक्रह, खाने की ठाली को कभी भी एक हाथ से न पकड़े ऐसा करने से खाना प्रयत योनी में चला जाता है नमबर 18, किसी देवी वेवता की एक से ज्यादा मूर्तिया कस्वीर न रखे नमबर 19, सप्ताव में एक बार समुदरी नमक से पोंचा लगाने से घर में शांती रहती है, घर की सारी नकारात्म कूर्जा समाथ हो जाती है और घर में लक्षमी का वास रहता है नमबर 20, जहां मदिरा सेबन, स्त्री अपमान, तांसिक भोजन और अनैतिक कृत्यों को महत्व दिया जाता है उनका धन दवा खाने, जेल खाने और पागल खाने में ही खर्च होता रहता है नमबर 21, पीपल के व्रिक्ष की जड़ में तेल का दीपक जला दे फिर वापस घर आ जाएं और पीछे मुर कर न देखें नमबर 22, घर में देवी देवताओ पर चड़ाए गए फूल या हार के सूख जाने पर भी, उन्हें घर में रखना अलाबकारी होता है नमबर 23, किसी भी प्रकार का नशान न करें नमबर 24, जूट बोलते रहने से बरकत चली जाती है नमबर 25, दान्तों को अच्छे से साफ और चमकदार बनाए रखें नमबर 26, ठाली में कभी जूठन न छोड़े नमबर 27, भोजन करने के बाद ठाली को कभी किचन स्टैंड, पलं या टेबल के मीचे न रखें नमबर 28, भोजन करते वक्त वारता लाप या क्रोध न करें नमबर 29, नल से पानी का तपकना, आर्थिक खशती का संकेत है तपकते नल को जल्द से जल्द ठीक करवाएं नमबर 30, घर को साफ सुथरा और सुन्दर बना कर रखें